gabimaru, सागरी, सेंटा, यूजूरिया खड़े होकर विलेज की तरफ देख रहे थे। वहां कोई उन्हें चुपके चुपके देख रहा था। gabimaru उसके तरफ बढ़ता है। जैसे ही वो उसका स्टोल खींचता है, उसे दिखता है कि वो तो एक बच्ची है। एक बच्ची, वो भी यहाँ। gabimaru सोचता है आखिर कैसे। तभी एक जायंट ग्रूट के जैसा gabimaru पे अटैक करता है और वो लोग कहते हैं कि आखिर ये है क्या। बच्ची वहां से भाग जाती है। gabimaru क्रिएचर को लात मारता है और कहता है, तुम लोग इस क्रिएचर को संभालो, मैं उस बच्ची को पकड़ता हूँ। सागरी कहती है कि वो gabimaru को अकेले नहीं जाने देगी, तुम युजोरिया और सेंटा दोनों इस क्रिएचर को संभालो। gabimaru उस बच्ची के पीछे भाग रहा था और जब वो बच्ची को पकड़ने की कोशिश करता है तो वो उसे गिरा देती है। gabimaru उस बच्ची के स्ट्रेंथ को देखकर शौक था। सागरी उस बच्ची को रुकने के लिए कहती है। बच्ची रुक जाती है। वो पीछे मुड़ती है और सागरी को बॉक्स जैसे ही करने वाली थी, gabimaru उसे ब्लॉक कर देता है। उसकी पावर और स्ट्रेंथ को देखकर gabimaru को समझ नहीं आ रहा था आखिर ये कैसे पॉसिबल है। gabimaru कहता है बहुत हो गया अब, और gabimaru पेड़ों की जड़ से उस बच्ची को बांध देता है। बच्ची रोने लगती है। सागरी उसे चुप कराती है। तभी युजूरिया वहां पहुंचती है। उसने उस मॉन्स्टर को चित कर दिया था। वो कहती है कि
ये बच्ची आखिर किसके साथ है?
तभी वो वुडन ट्री वाला मॉन्स्टर बोलता है कि ये बच्ची मुझे दे दो, मैं तुम्हें विलेज ले जाऊंगा और एलिक्सर के बारे में सब बता दूंगा। युजूरिया कहती है कि
क्या पता तुम झूठ बोल रहे हो शायद, और हमें ट्रिक कर रहे हो, हमें क्या पता।
वो कहता है मेरे पास फूड है। युजूरिया कहती है
हमारे पास बहुत खाना है।
वो कहता है उसके पास स्विमिंग पूल है। युजूरिया कहती है
चलो चलो चलो।
वो लोग घोस्ट जैसे टाउन में पहुंच जाते हैं। वो मॉन्स्टर कहता है कि ये जगह हजारों सालों पहले ऐसी नहीं थी। वो लोग शौक थे। मॉन्स्टर उन्हें फूड देता है। gabimaru को छोड़कर बाकी सब फ्रूट्स खा रहे थे। वो मॉन्स्टर बताता है कि पता नहीं तुम इंसान इस जगह को क्या कहते हो, पर हम इस जगह को कोटाकू कहते हैं। सिंशोकियो वो जगह है जहां गॉड्स रहते हैं। सागरी कहती है कि
गॉड्स अच्छे लोग होते हैं ना?
तो वो कहता है कि उसे ये सब नहीं पता, वो यहीं रहता है। gabimaru निराशा में कहता है क्या एलिक्सर सच में है? जिस पे वो मॉन्स्टर कहता है बिल्कुल है। कहा जाता है कि एलिक्सर ऑफ लाइफ एक तरह के वास के अंदर है।
gabimaru जानना चाहता था कि आखिर वो कहाँ है। मॉन्स्टर बताता है कि आइलैंड तीन भागों में डिवाइडेड है, शोर, विलेज और होरा, और एलेक्सर ऑफ लाइफ सेंटर में है। सेंटा खुश हो जाता है ये इंफॉर्मेशन जान के। gabimaru कहता है, क्या तुमने कभी एलेक्सर ऑफ लाइफ देखा है? वो कहता है, तुम खुद देख लोगे, तुम अभी तक टेंशन से नहीं मिले हो। वो बहुत पावरफुल लोग हैं, वो कभी ना मरते हैं ना कभी बुढ़े होते हैं। जिन लोगों से भी तुम लड़े हो वो ठीक हैं, बट टेंशन अलग ही होते हैं, कोई उन्हें मार नहीं सकता। वो कहता है कि मैं तुम्हें इतना ही बता सकता हूँ क्योंकि ये शायद तुम लोगों की आखिरी इच्छा होगी, सब मरोगे। gabimaru उस पे शॉट रख देता है और पूछता है कि आखिर वो कहना क्या चाहता है। वो कहता है, उसे जो पता है उसने बता दिया। gabimaru पूछता है कि टेंशन आखिर कौन है। वो कहता है कि टेंशन बहुत इंपॉर्टेंट लोग होते हैं इस आइलैंड के। जो भी यहाँ पे इस आइलैंड में घुसपैठिया होता है टेंशन उसे छोड़ते नहीं हैं। और फिक्र मत करो, वो लोग फ्लावर में बन जाते हैं जो कि सोर्स होता है एलिक्सर ऑफ लाइफ का। यूजुरिया कहती है कि
ये सब दंत कथाएं हैं।
वो कहता है एलिक्सर एग्जिस्ट करता है, वो पहले खुद इंसान था। सेंटोस शॉक में था। gabimaru कहता है कि क्या ये बच्ची भी तुम्हारे तरह है? वो बच्ची रोने लगती है। सागरी और यूजुरिया gabimaru पे चिल्लाते हैं। वो मॉन्स्टर कहता है, मेरी बात मानो या ना मानो, पर यहां रहना इजी नहीं होगा। तो होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो में कुछ भी पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगला पार्ट जल्दी आने वाला है। This is Vivek Jitu Saklani भाई साथ। Peace out.